Hello students, इसके पहले के लेक्चर में आपने देखा लापिटर रूल, आपने देखेंगे स्रीज एक्सपांशन, तो पहले में आपको तीन स्रीज बता चुका हूं, लॉगस्मिक स्रीज, एक्सपानेंशिल स्रीज और बैनॉमियल स्रीज और उसका यूज़ करना, अभी में लोग इनवर्स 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 श्रीज देखेंगे, sin x ब्रावर x minus x2 by factorial 3, plus x2 by factorial 5, देखते है, power 1, 3, 5 इस तरह जलता, odd powers, sin alternate, cos x is equal 2 bar minus x power by factorial 2, plus x to power 4 by factorial 4, यहां पर है, even power जलता है, 0 से, ठीक है, tan x is equal to x plus x q by 3, plus 2 by 15, तो 3 तर तक याद रखना चाहिए, आगे मत याद रखो, इस तरह sin x, इस तरह tan x, यह 5, ठीक है, अगर याद रखने में दिक्कत होगी, तो आपको lapitter rule पर ही जाना पढ़ेगा, लेकिन घंप से कम यह 3 तो जरूर ही याद रखना चाहिए, ठीक है, इसका example देखते हैं कैसे ह जैसे limit x 10 सो 0 tan x minus x by xq लापिटर रूल से तो बना कर देख चुके हम लोग अभी की मेथड से चलें तो tan x की यह जो स्रीज है इसको लिखनी होगी tan x ब्रावबर x plus xq by 3 plus 2 by 15 x to power 5 dot up to infinity then minus x by xq यहां एक बास समझना हुआ कि नीचे यतना power रहता है उतना ही ने प्रायर काम चल जाता है ज्यादा दा एक टर्म इक्स्ट्राप लिख सकते हैं उससे आ लिखनी के जिवत ही नहीं है क्यों जिवत नहीं है क्योंकि जैसे यह x और x तो cancel कर लिए यह x पर x cancel होगी है उसकी बाद यह x के उसको divide करेगा तो cancel हो दिवाइड भी करेगा तो x square बचेगा और x tending to 0 है तो आगे का सारा टर्म जितना भी टर्म है सब 0 होगा सांजली अंसर कितना होगा 1 by 3 हो जाएगा ठीक है अब यहां तो मैं tan x minus x देखा था कैसे समझेंगे कि स्रीज या लाबिटरूर का यूज है तो देखिए दो अलग टाइप की टर्म हो लें तो में ट्रीक माइनस अलजबरीक माइनस एक्सपानेंशियल एक्सपानेंशियल माइनस लॉगरित्मिक है ना डो डिफ्रेंट वराइटी की टर्म रहेंगे ठीक है अब इससे तरह सवाल आप देख सकते हैं जैसे कि लेमिट एक्स देंड सो 0 साइन इनवर्स एक्स है ना माइनस टाइन इनवर्स एक्स बाइ एक्स की इसको कैसे बनाएंगे तो साइन वर्स एक्स के ये तीन टर्म आप लिख लेंगे दो ही में हो जाएगा ठीक है लेकिन तीन ये लिख लेंगे उससे माइनस टाइनवर्स से ये तीन टर्म लिखेंग घटाना है तो जब इसको घटाईएगा इसमें तो x x तो cancel हो जाएगा ये x q के टर्म बचेंगे फिर x q से divide किजएगा तो first भी ये बचेगा 1 by factor 3 second बचेगा minus 1 by 3 गगा और घटा रहे हैं तो plus 1 by 3 होगा इस तरह से answer हैगा sin x minus tan x by x q tan x minus sin x by x q tan x minus tan x by x q तो इस तरह से बहुत सारे सवाल हो जाते हैं ठीक है यह सबसे basic सवाल होगा ठीक है next question देखिए कि क्याता है कि if limit x tends to 0 x into 1 plus a cos x minus b sin x by x q is equal to 1 then find a and b ठीक है वैसे मैं बता चुका हूं कि यह सबस्वाल लापिटर लूसे ही बनता है सिरीज फ्रवा जल्दी कर देगा आपको तो कॉसेक्स का जो सिरीज है वान मानस x पार वाई फैक्ट्वेल टू प्लस x पार फूर फैक्ट्वेल फो एंट फो बोली देना है साइनस लिख देना है एक्स मानस x qy फैक्ट्वेल फ्री एंट सो ठीक है वैसे बता रहा हूं एक्जाम में जालता देखिए है कि नीचे अगर x q है तो x q तक ही लिखनी की जगत पड़ती है साइध ही किसी केसमें हायर पार जाएंगगे शिफ्टी के लिए आप एक पावर एक्स टा जा सकते हैं मैं लिख दिया हूं ठीक है अब दिखी क्या हुआ कि lowest power x का कितना है वन कभी-कभी constant तर्म आता है उसको अलग करना है lowest power of x से start करना है आपको तो यहां लिखा है x into 1 plus a into x और यहां ऐगा minus bx तो इस टर्म में और यह अगर x common निखालते हैं तो आता है 1 plus a minus bx, ठीक है, सेकंड आएगा आएगा आपको xq है, जैसे x into x square कितना होगा, xq, तो xq common लिया, तो आएगा x into x square, xq common होगा, a into minus 1y factorial 2, यानि minus 1, a y factorial 2, यहाँ xq है, तो minus b into minus कितना होगा, plus b, तो होगा plus b by factorial 3, ठीक है, उसके बार अगला term क्या होगा, x into x to power 4, x to power 5 होगा, रोजागा 1 by factorial 4 into a, ठीक है, उस तरह यहाँ होगा, x to power 5, minus b by factorial 5, and so on, और नीचे xq है, divided by xq is equal to 1, फिर हर एक term को separate करते जाए, this first term by xq, क्या होगा, 1 plus a minus b by xq, यह xq by xq, यह cancel होगा, और यह constant term में लगा जाएगा, इस term को divide करेंगा, तो यहाँ x to power बच जाएगा, अब यहाँ देखिए, denominator zero tend कर रहा है, numerator constant है, तो मैं पहले के lecture में बता चुका हूँ, यह repeat कर रहा हूँ, कि numerator के दो ही value, या तो वो non zero हो, या फिर zero हो, दो ही, बस और कुछ नहीं, अगर यह numerator non zero होता है, इस one plus a minus b is not zero, then limit x tends to zero, one plus a minus b by x, चुकि यह non zero है, non zero by tending to zero, क्या होगा, infinite हो जाएगा, तो अगर आपके question में यहाँ result infinity demand करेगा, तो non zero लेगे, अगर यहाँ कोई भी finite number demand करेगा, तो non zero नहीं लेंगे, non zero नहीं लेना मतलब, zero लेना, अब zero में क्या effect होगा, कि if one plus a minus b is equal to exact zero, then limit x tends to zero, one plus a minus b by x square, तो zero by infinitesimal, zero by approaching zero, क्या होगा, perfect zero, ठीक है, तो अब आपके पास सवाल आगया सामने, क्या होगा है, यह term, perfect zero, यह आगे, zero हो चुका, बचा सिर्फ ही, ठीक लिखिंग, therefore, b by 6 minus a by 2 is equal to 1, तो आपके सामने एक यह equation बना, और एक यह equation बना, इन दोनों को आप सॉल्व कर देंगे, तो a और b का value मिल जाएगा, next option देखिए, limit x tend to 0, 1 plus x to be power 1 by x, देखते हैं, यह term, e approach करेगा, तो कि base 1 और power infinity tend कर रहा है, तो e minus e, 0 tend करेगा, और denominator तो 0 tend करी रहा है, 0 by 0, बनाया कैसे, तो इस term को आप लिए एक खाली, u to be power v equal to e to be power real and u, ठीक है, log 1 plus x by x का limiting value, 1 होता है, तो e power 1 minus e, तो 0 हो जा रहा है, बनाया कैसे, तो log 1 plus x का expansion दिख दएगे, series expansion, कितना होता है, x minus x square by 2 plus x q by 3 and so on, इतना लिखने की जो इतना ही पड़िए, जोकि x ही है, तो इतना ही से काम चल जाए, लेकिन हम safety के लिए x q तक ले जा रहा है, ठीक है, और देखो क्या है, कि यह x divide करेगा, तो होगा, x यहाँ काटेगा, 1, यह इसको काटेगा, x by 2, x square by 3 and so on, minus e by x, देखो e का power 1 और यह ही है, यह का power 1, common ले लिए, e common आजागा, e common लेने के बाद हैगा, e का power, minus x by 2, plus x square by 3, dot, dot, और यहाँ हो जाएगा, चुकि e common आज चुका है, minus 1 divided by x, आपको पता है, कि e का power t minus 1 by t, अगर यह t 0 tint करता है, तो 1 भी आता है, अब देखे कि यह जो t है, अगर इसको t assume कर, यह 0 tint कर रहा है, तो e to power t minus 1 by t है, ठीक है, t लाना होगा, चुकि x था, इससे काम नहीं चला, तो आपको t लाना होगा, और t multiply करना होगा, तो यह पूरा आपका 1 हो जाएगा, ठीक है, और यह जो t है, divided by x, यहाँ देखो x इसको divided करेगा, तो minus 1 बचेगा, और यह तो 0 हो जाएगा, ठीक है, यह रहा e, जो common लिए गया था, इसकी value 1, ठीक है, और इसकी value minus 1, कितना अंसरा है, minus e by 2, next question देखते हैं हम दो, limit x tends infinity, x ln, e into 1 plus 1 by x to the power 1 minus x, forward देखेगा, कि जब x infinity tend करेगा, तो यह 0 होगा, 1 plus 0, 1 होगा, ठीक है, 1 to e power minus 3, तो होना तो चाहिए 1, लेकिन यह चुकि बेसर power interdependent है, तो आपको पता होगा, 1 plus h का power minus x होता है, तो 1 by e हो जाता है, 1 by e cancel होगा, यह तर 1 tend करने लेगा, log 1, 0, तो infinity into 0 pattern पे चला जाएगा, यह ठीक है, बनाएं कैसे इसको, तो सबसे पहले तो log m into n लगा दिए, तो log e 1 plus log, 1 plus 1 by x का power 1 minus x, तो log m का power n कितना होता है, n log m, लिखेंगे n log m, यानि 1 minus x log 1 plus 1 by x, अब आपको इसमें expansion कर देना है, तो log 1 plus t कितना लिखते है, t minus t square by 2 plus t cube by 3, याँ t की जगा 1 by x है, तो इसकी जगा लिखेंगे t, यानि 1 by x minus t square, यानि 1 by x square by 2, q, फिर q में जाएगा, 4 में जाएगा and so on, वो आपको क्या करना है, कि 1 minus x को इसमें multiply करेंगे, तो 1 by x into 1, 1 by x, minus x into 1 by x, minus 1, अब इसको इसमें multiply करेंगे, तो 1 into 1 by 2 x square, तो 1 by 2 x square into 1, लेकिन minus के साथ है, फिर minus x को इसमें बोना करेंगे, तो 1 by x square, और ये x cancel होगे, 1 by x बनेगा, और minus 1 plus होजागे, तो 1 by 2 x आजएगा, इसके आगे 1 by x की वाता है, तो ये x cancel करने के बाद भी denominator में 1 by x square आजाता, जिसको हम लिख नहीं रहे हैं, कारण क्या है, कि into में जो x है, ये 1, 1 तो cancel होगया, 1 by x का साथ मिलकर ये देगा answer को 1, लेकिन नीचे x का पार 1 से जितना भी ज़्यादा होगे, जैसे यहाँ देखें ये term कितना हो रहा है, 0 हो जा रहा है, फिर यहाँ देखें, ये x है, कितना हैगा, 1 by 2, तो आपना answer जाएगा 3 by 2, इसकी आगे जो टर्माता, यहाँ आप अगले term लिखते है, 1 by x whole q by 2, और x गुना भी होता, तो वो 1 by x स्कुआर में convert होता, और 1 by x स्कुआर को x से गुना करते हैं, तो 1 by x कट्र मिलता, यह ना, 1 by x, 1 by x पर बंड, इस तरह कट्र मिलते हैं, वो स whole to the power x, यहाँ इन दुनों x common ले लिए, ठीके, तो x plus 1 by x होगा, तो 1 plus 1 by x का power x, denominator में e है, whole to the power x, इसके limiting value e होती है, तो e by 1, limiting value 1, और यह infinity, 1 by infinity, वो फिर और चुकि बेस और पावर दुनों, x में e, same variable में, तो definition और e पर जाएगा, एक बनाएं कैसे इसको, तो फिर यहाँ यहाँ, u का power b, जो है, इसको लिएना, e का power b log u, इसको expand कर देना, पिछले सवाल कीतर है, ठीके, अब क्या होगा, कि यह x है, और इसके expansion के term में देखे, x, x into 1 by x, cancel होके बना जाएगा, फिर x into e, term कितना होगा, minus 1 by 2 x, अगला कितना होगा, 1 by 3 x पर आएगा, and so on, divided by e का power x, तो e का power जो यह 1 है, उसको हमने isolate कर दे, अब देखे, यह e और e cancel हो जाएगा, ठीके, यह आगे है, e का power minus 1 by 2 x, उसका power x, तो कितना होगा, e का power minus 1 by 2, अगला term जो रहता, उसमें x square रहता, तो यह cancel होने के बाद भी 0 होता, e का power 0 बन जाता, तो answer कितना हैगा, answer का e का power minus 1 by 2 x into x यानि minus 1 by 2, ठीक है, next एक बहुत अच्छा सवाल देखिए आप, काता, let l is equal to limit x tends to 0, a minus under root a square minus x square minus x square by 4 upon x to a power 4, a greater than 0, if l is finite, then find a and l, इसमें binomial का सकता है, चोकि यह algebraic term आ गया है, with fraction powers, ठीक है, तो यहां पहले क्या करना है कि a square को बाहर निकाली है, चोकि positive है, इसलिए यह बाहर आ जाएगा, और यह हो जागा, 1 minus x square by a square power half, यह जो है, आपको पता होगा, 1 plus alpha to the power n लिखते हैं, तो क्या लिखते हैं, 1 plus n alpha plus n into n minus 1 by factor to alpha square and so on इसी को लिखना है, a minus a into, यह होगया 1 और यह alpha का काम कर रहा है, यह n का काम कर रहा है, 1 plus n, यानि half into alpha, plus n into n minus 1, यह half into half minus 1 by factor to alpha square, ठीक है, इसका अगला term क्या होगा, उसमें x का power 6 आ जाएगा, उसको मैंने लिख रहा हूँ, यह है, minus x power y4, नीचे है, x power 4 by 4, नीचे ही है, ठी अब देकि क्या होगा कि यह first term, जो a minus a into one, तो cancel हो जाएगा, second term मिलेगा x square का power वाला, इस x square को यह हमल डीप्लाई करें, यह cancel होगा, ठीक है, तो आ जाएगा, 1 by 2 into x square, और यहाँ x square का term है, तो x power common लेंगे, तो यहाँ जाएगा, a cancel, 2a minus minus plus, 1 by 2a, और minus 1 by 4, ठीक है, और x to the power 4, और यह minus से multiply करें, तो यहाँ aq बच जाएगा, ठीक है, यह जाएगा, half into minus 1 by 4, upon 2, यारी minus 1 by 8, into minus, यारी plus 1 by 8, 1 by 8, और यह नीचे aq, denominator aq, into x to the power 4, by x to the power 4, इसकी आगे जो term है, उसमें higher power होंगे, 6, 8 and so on, उसको मैं नहीं लिख रहा हूँ, and the result कितना है, finite है, तो प cancel करता है, और फिर मीचे x पर बच जाता है, यह constant, अब इसके दो ही value संभव है, या तो यह 0 हो, या non-0, अगर यह non-0 होगा, तो non-0 by tending to 0 क्या होगा, infinite हो जाएगा, और result आपका finite लिखा होगा, इसका मतलब यह non-0 नहीं होगा, तो यह क्या होगा, exact 0 होगा, और जब यह exact 0 होगा, 0 by x पर 0 होगा, तो आपको यह cancel करने के बाद सिर्फ यही term limit का बचेगा, पहले 0, बाद में 0, limit का इतना ही term बच रहा है, या या ल का value कितना होगा, 1 by 8 aq, limiting value, 1 by 8 aq, जिसमे एका value आप 2 डाल देंगा, ठीके, अब same question को हम L hospital से बना सकते हैं, L hospital कैसे, कि चुकि यह अगर x 0 tint कराएंगा, तो यह माना से 0, 0, 0, 0 by 0 फर्म होगा, लापी टरू लगाईए, तो इसके derivative 0, इसको differentiate करो, root u का derivative, 1 by 2 root u, और इसके अंदर का derivative, minus 2x, इसका derivative, minus 2x by 4, minus x by 2 होगा, नीचे x भी power 4, 4x की होगा, ठीक है, अब इसमें x common लेकर आप काट देंगे इसको, यह 2 2 कटा, x common हो गया, तो यहां बच रहा है, minus minus plus, 1 by root a square minus x square minus half, और जो x common लेकर यहां काटेंगे, तो नीचे आजएगा, x square, फिर पहले के तो लोजिक लगाईए, कि numerator जो है, x tending to 0 डालते हैं, तो आता है, 1 by root a square minus half आता है, अगर उसकी value non-0 ही, तो non-0 by 0, tending to 0, क्या हो जागी infinity, यानि इसको exact 0 होना चाहिए, exact 0, इसलिए 1 by root a square minus half equal to 0, चुकि यह positive a, इसलिए root a square a हो जाएगा, तो a का value कितना जाएगा, 2 हो जाएगा, ठीक है, और जब यह 0 tend कर रहा है, a की value 2 लेने पर, तो फिर 0 by 0 फर्म हो जाएगा, एक बार फिर लापिटर रोल लगाईए, तो numerator क differentiate करोगे, यह क्या है, u का power, इसको u मान लिए, तो u का power minus half, तो जाएगा minus half into, इस u का power minus 3 by 2, और x square का derivative 2x, with negative sign, इसका derivative 0, नीचे जो 4x square कितना होगा, 8x, यह x, x cancel हो जाएगा, और x tending to 0 डाल देंगा, तो 1 by 8 aq आ जाएगा, जिसमें एका value 2 डाल देना है, ठीक है?